Hello मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आई होप सो कि आप लोग सब बढ़िया होंगे। फाइनली वो वीडियो आ गया है जिसका आप लोगों को बहुत ही टाइम से इंतजार था, दैट इज़ कि भैया एक कंप्लीट सिलेबस का जो Time Table है वो बताइए हमें। आपने पिछले वीडियो में ये एक्सप्लेन कर दिया कि Time Table बनाते कैसे हैं, बट लास्ट के वीडियो में ही मैंने आपको ये भी बोला था कि मैं आप लोगों को Time Table बना कर दूंगा जिसमें एक स्पेसिफिक टाइम के अंदर हम लोग जो है वो सिलेबस कंप्लीट कर रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम लोगों का आज का वीडियो है उसमें मैं बात करने वाला हूँ time table to complete syllabus in 19 days, यानी 90 दिनों के अंदर आप किस तरीके से पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं उसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। ओके, तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को आप आगे अच्छे से देख सकते हैं। ओके, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे हम लोग पैटर्न के बारे में, यानी कि ये जो वीडियो होगा इसमें आपको कंप्लीट Time Table मिलने वाला नहीं है, लेकिन इस वीडियो में जो मैं बताने वाला हूँ that's gonna be very much important, जो कि आने वाले वीडियो में आप लोगों को समझ में आएगा। कहने का मतलब ये है कि ये जो आज का वीडियो है कि कंप्लीट सिलेबस 90 डेज में कैसे करें, उसका Time Table जो डिटेल में है वो आपका एक वीडियो में, जब मैं वीडियो का स्क्रिप्ट या फिर मैं कह सकता हूं कि जब मैं वीडियो के ऊपर काम कर रहा था तो एक चीज़ मुझे समझ आया कि ये वीडियो जो है, यानी कि ये जो टॉपिक है वो एक वीडियो में कवर अप नहीं किया जा सकता है। कहने का मतलब ये है यहाँ पे कि आ, पूरा का पूरा सिलेबस को एक एक चैप्टर को मुझे बताना था कि आपको एक एक चैप्टर में कितना टाइम देना है और किस तरीके से उस चैप्टर का नोट्स बनाना है, मुझे इस तरीके से आप लोगों को बताना था Time Table के थ्रू, राइट। तो ये पॉसिबल नहीं है एक वीडियो में, यानी एक वीडियो में मैं इतना सारा चीज़ आप लोगों को अगर बताऊंगा तो वीडियो में भी आपका 50 से 60 मिनट का हो जाएगा, जो कि आप लोग नहीं देखना पसंद करोगे। तो एक वीडियो में ही सबको बताने से बेहतर मैंने ये डिसाइड किया कि हम लोग जो है वो एक सीरीज चलाते हैं, जिस सीरीज में हम लोग चैप्टर वाइज देखेंगे, यानी कि how to complete history syllabus in 10 days, जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि खुद से आप पढ़कर किस तरीके से 10 दिनों के अंदर में हिस्ट्री सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। अब क्या-क्या चीज़ को हम लोग पॉइंट आउट करेंगे इस सीरीज में, थोड़ा सा इसको आप ध्यान दे दीजिए, और कब आएगा वीडियो, कैसे आएगा, वो सारा कुछ अभी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला चीज़ जो हमारा कंसर्न रहेगा वो ये रहेगा कि कितना चैप्टर्स जो है वो उस बेसिकली, अ, सब्जेक्ट में है, वो देखेंगे हम लोग। दूसरा चीज़ जो रहेगा वो ये रहेगा कि हम लोगों को उसको कितने डेज में कंप्लीट करना है, ये रहेगा दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो वीडियो में, जो कि अभी इसके बाद सीरीज चलेगा, कि भाई हर एक चैप्टर को कितना टाइम देना है, किस चैप्टर को कितना टाइम देना है, हम लोग वो डिसाइड करेंगे। ये बेस्ड होगा आपका कि उस चैप्टर का वेटेज कितना है एग्जाम में, एज वेल एज वो चैप्टर कितना लेंदी है। इस चीज़ के को बेस्ड करके मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि हाँ, इस चैप्टर को आपको 2 दिन से ज़्यादा नहीं देना है, 2 दिन के अंदर कर लेना है कंप्लीट, या फिर ये चैप्टर को आपको 4 दिनों के अंदर कंप्लीट कर लेना है। ओके, ये सारा कुछ आप लोगों को वहां पे मिलने वाला है। एज वेल एज हर एक सब्जेक्ट के बारे में, यानी इंडिविजुअल सब्जेक्ट का नोट्स कैसे बनाइएगा आप उस वक्त, यानी कि जब आप सिलेबस पढ़ रहे होंगे, बुक को जब आप पढ़ रहे होंगे, तो आपको ऑब्वियस सी बात है कि नोट्स खुद से बनाना पड़ेगा उस वक्त। क्यों बनाएंगे भैया नोट्स हम लोग खुद से?
इसलिए बनाइएगा क्योंकि जब आपका एग्जाम होगा या फिर जब आप टेस्ट दोगे तो उस वक्त आप वापस से जब रिवाइज करना चाहोगे तो आपको ये नोट्स बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। अदरवाइज आपको बुक का वापस से एक एक लाइन फिर से पढ़ना होगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा लेंदी प्रोसेस होगा और फिर से आपको टाइम बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा। अगर आपने नोट्स बना लिया तो आप उसी सिलेबस को दो दिन के अंदर, एक दिन के अंदर कंप्लीटली रिवाइज कर लोगे, ठीक है। ओके, तो क्या क्या कवर अप करेंगे हम लोग? हम लोग कवर अप करेंगे कि कितना नंबर ऑफ चैप्टर्स होगा, कितना डेज में कंप्लीट करना है, एक चैप्टर को कितना टाइम देना है, और एक चैप्टर इन द सेंस कि हम लोग इंडिविजुअल चैप्टर के बारे में बात करेंगे कि फॉर एन एग्जाम्पल हिस्ट्री का चैप्टर वन को कितना दिन में कंप्लीट करना है ये बात करेंगे, और फिर क्या क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे उसका नोट्स तैयार करेंगे ये बात करके। यानी कि ये जो Time Table का सीरीज आएगा वो इंडिविजुअल सब्जेक्ट वाइज आएगा। हिस्ट्री का Time Table दस दिन में कैसे कंप्लीट करेंगे वो अलग आएगा, ज्योग्राफी का कैसे कंप्लीट करेंगे दस दिनों के अंदर वो अलग आएगा, as well as physical science का जो है वो, हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज, फिजिकल साइंस का Time Table नहीं आएगा। क्या बात कर रहे हो भैया, फिजिकल साइंस से क्या दुश्मनी है जो इसका Time Table नहीं आएगा? फिजिकल साइंस का Time Table इसलिए नहीं आएगा बिकॉज आपको फिजिकल साइंस का Time Table का जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है Time Table का जरूरत आपको, क्यों नहीं बनाना है फिजिकल साइंस का Time Table? तो इसलिए नहीं बनाना है क्योंकि जो मेहनत आपको करना रहेगा, Time Table बनाना है, कौन से चैप्टर किस दिन पढ़ना है, नोट्स बनाना है, ये सारा कुछ का जिम्मेदारी तो मैंने ऑलरेडी ले रखा है और आप लोगों को मैंने ऑलरेडी जो है वो फिजिकल साइंस अगले बीस दिन में कंप्लीट कराने का प्रॉमिस कर चुका हूं मैं। और बहुत से बच्चों ने लगभग आधा कंप्लीट भी कर लिया है सिलेबस फिजिकल साइंस का, क्योंकि लगभग जब मैंने अनाउंस किया था इस चीज़ को तब लगभग हो गया है आपका पाँच से मे बी पाँच छः दिन हो गया है। तो one fourth of the syllabus already physical science का बहुत से बच्चों ने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो करना क्या है आपको, फिजिकल साइंस के ऊपर वीडियो नहीं आएगा Time Table का। क्यों नहीं आएगा? इसलिए नहीं आएगा क्योंकि फिजिकल साइंस को बीस दिनों में कंप्लीट करवाया जा रहा है ConceptEra ऐप में, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्जेस इसके लिए नहीं लिया जा रहा है। तो आप फिजिकल साइंस का कोर्स में जाकर आराम से ज्वाइन कर लीजिए फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको जस्ट गूगल प्ले पे जाकर ConceptEra ऐप जो है वो डाउनलोड कर लेना है और फिजिकल साइंस के कोर्स में फ्री में आपको इनरोल हो जाना है, ठीक है। बाय द वे, अगर जो चाह रहे हैं, जैसे कि फिजिकल साइंस आराम से आपका हो गया, फ्री ऑफ कॉस्ट आराम से हो जा रहा है, ना ही आपको ये देखना है कि कितना चैप्टर्स है, ना ही आपको नंबर ऑफ डेज देखना है, ना ही आपको ये डिसाइड करना है कि हर एक चैप्टर को कितना दिन में मुझे कंप्लीट करना है, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, ना ही आपको नोट्स बनाना है। सब कुछ आपको बना बनाया मिल गया, जस्ट आपको एवरी डे वो फॉलो करना है जो आपको ConceptEra ऐप पे बताया जाएगा कोर्स के अंदर। यानी कि जिस दिन ए, हर दिन एक लेक्चर आपको अटेंड करना है, लेक्चर ज्यादा से ज्यादा एक घंटे का रहेगा या फिर उससे कम ही रहता है, ठीक है। बस एक दिन एक लेक्चर अटेंड करना है और उसी लेक्चर में जो आपने पढ़ा है उसी को आपको वापस से पूरे दिन में जितना हो सके उतनी बारी रिवाइज कर लेना है और बाकी आपका बीस दिन के अंदर physical science free of cost complete हो जाएगा।
इसी तरीके से जो है वो बाकी सारा भी कोर्सेस है, जैसे कि आपका जब मैं बनाऊंगा हिस्ट्री के ऊपर वीडियो, तो हिस्ट्री के ऊपर जो मैं वीडियो बनाऊंगा वो वीडियो या फिर वो Time Table उन लोगों को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जो लोग हिस्ट्री कोर्स में इनरोल कर चुके हैं या फिर इनरोल करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि अगेन सेम चीज़ वहाँ पे सारा कुछ मैं खुद से डिसाइड करके आपको ऑलरेडी मतलब सब कुछ बनाकर आपको परोस दिया जाएगा, जस्ट आपको खाना रहेगा, ठीक है। तो जो बच्चे अफोर्ड कर पाएंगे वो बच्चे प्लीज़ जाएं और जाकर आराम से इनरोल करें history, geography, life science courses में। हो सके तो आप एक एक करके कीजिए, पहले हिस्ट्री कर लीजिए, दस दिन के अंदर हिस्ट्री कंप्लीट आपका हो गया, उसके बाद ज्योग्राफी कर लीजिए, दस दिन के अंदर ज्योग्राफी कंप्लीट हो गया, उसके बाद लाइफ साइंस कर लीजिए, लाइफ साइंस कंप्लीट हो गया, ठीक है। जो नहीं करना चाहते हैं, बिल्कुल नहीं करना चाहते कि नहीं मुझे तो भैया पैसा देना ही नहीं है, तो आप जो है वो खुद से पढ़िए। और कैसे आपको पढ़ना है वो मैं डिटेल में आपको बताऊंगा Time Table के सीरीज के थ्रू, जो कि आपका मे बी कल से आना शुरू हो जाएगा और मॉर्निंग में दस या साढ़े दस के बीच में आपका वीडियो आ जाएगा, ठीक है। तो मेक श्योर कि आप channel को सब्सक्राइब करके रखो ताकि जब वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए, ओके। एक चीज़ और इंपॉर्टेंट ये है कि जो आपका कोर्सेस में वीडियोस है, नोट्स है, या फिर वहाँ पे जो आपको गाइडेंस मिल रहा है वो आपको कब तक मिलता रहेगा? जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक। यानी सारे क्लासेस, सारे लेक्चर्स आपका अवेलेबल रहेगा जब तक एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक आपके पास, एज वेल एज आपके पास हमेशा नोट्स अवेलेबल रहेगा, एज वेल एज आपके पास कभी भी आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप आराम से वहां पे पूछ सकते हो, ओके, ऐप में जब आप कोर्स में इनरोल कर लेते हो तो, तो ये सारा ऑप्शंस जो है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पे, सॉरी फ्री ऑफ कॉस्ट सिर्फ और सिर्फ फिजिकल साइंस में आपको मिलेगा। तो अगर किसी में करना है ना करना है, लेकिन फिजिकल साइंस में आप जरूर जाकर ज्वाइन कर ले, ठीक है। और सजेशन यही रहेगा कि आप इन सब चक्कर में अगर नहीं पढ़ना चाहते हैं कि भैया ये तो बहुत ज़्यादा ये हो जाएगा, और प्लस एक आपको अगर कोई दूसरा पर्सन समझाएगा तो वो ऑलरेडी उस चैप्टर को तीन चार पाँच छः बार पढ़ चुका है, तो उसे हर एक चीज़ पता है उस चैप्टर के बारे में, तो वो आराम से आपको within one hour within two hour उस पूरे चैप्टर को आराम से आपको बता पाएगा, राइट। बट अगर आप जब पढ़ रहे हो उसको इनिशियली तो आपको उस चैप्टर के बारे में कुछ भी नहीं पता है, तो आपको वो चीज़ उतने जल्दी कंप्लीट करने में, यानी कि जो Time Table आप बनाओगे दस दिनों के अंदर कंप्लीट करने में, एज कंपेयर टू जैसा मैं कंप्लीट करवाऊंगा उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाएगा। डिफरेंस क्यों होगा? क्योंकि आपको उस चैप्टर के बारे में कुछ भी नहीं पता है। लाइन बाय लाइन आप पढ़ोगे पहले, फिर कैसे पढ़ना है वो तो मैं आपको Time Table वाले वीडियो में बताऊंगा ही, ठीक है, ओके। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों को बेसिकली ये बताया है कि जो हमारा Time Table होगा कंप्लीट सिलेबस नाइनटीन नाइन्टी डेज में कंप्लीट करने का, उसका वीडियो जो है वो आपका सीरीज के थ्रू आएगा। हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग से वीडियो आएगा और हर एक चैप्टर को कैसे कंप्लीट करना है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। As well as physical science का वीडियो नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि फिजिकल साइंस में आप लोगों को Time Table की कोई ज़रूरत नहीं है। जस्ट फिजिकल साइंस का जो फ्री ऑफ कोर्स हम लोग करवा रहे हैं ConceptEra ऐप में, उसको जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए और अगले बीस दिन तक आराम से उस कोर्स को कीजिए। हर दिन एक लेक्चर सिर्फ अटेंड करना है और आपका अगले बीस दिन में देखिएगा कि फिजिकल साइंस आपका पूरा कंप्लीट हो गया है, नोट्स भी मिल गया, सब कुछ आपको मिल गया, ठीक है।
इसी तरीके से अगर बाकी सब्जेक्ट्स का भी आप करना चाहते हैं तो बाकी सब्जेक्ट्स का भी कोर्सेस अवेलेबल है। कोर्सेज का प्राइस कितना है भैया? तो जस्ट आपका एक सब्जेक्ट का 599 है और आपका टेंशन खत्म हो जाएगा, सारा कुछ वहां पे करवा दिया जाएगा आपका कवर अप और सारा चीज़ आपके पास अवेलेबल रहेगा till examination. Okay, I hope कि आप एक्साइटेड होंगे कल के सीरीज जो स्टार्ट होने वाला है कल से, वो जो बच्चे सेल्फ स्टडी करके करना चाहते हैं बहुत अच्छी बात है, उनके लिए हम लोग पूरा कोशिश करेंगे कि जितना मैक्सिमम से मैक्सिमम हो सके उनको एक्सप्लेन कर पाएँ कि कैसे आपको करना है कंप्लीट, किस दिन कौन सा चैप्टर पढ़ना है और कितना टाइम देना है उस चैप्टर को, ये सारा कुछ आपको एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। ओके ओके, आई होप कि आपको ये वीडियो समझ आया हो। <laughs> कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपको और कौन से टॉपिक पे हम लोग वीडियो बनाएं, ठीक है। तो पहले तो हम लोग कंप्लीट कर लेंगे ये वाला सीरीज जिसमें हमारा Time Table होगा सब्जेक्ट वाइज, उसके बाद फिर जो आप कमेंट सेक्शन में अगर कोई आपके पास और टॉपिक है उसको जब आप कमेंट करोगे तो उस टॉपिक के ऊपर भी हम लोग ट्राई करेंगे वीडियो बनाने का। इसी के साथ आज के वीडियो को यहीं पे हम लोग एंड करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वो भी Time Table के साथ। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखें। Thank you.